चोटा नागपुर पठार की सबसे उची परवत चोटी है ओप्षन A, दूपकुर ओप्षन B, पंच्मरी ओप्षन C, पारसनात ओप्षन D, महाबलेश्वर करक्ट आंसर आर्यों ने भारत में किस दर्रे से होकर प्रवेश किया था? ओप्षन A, ख्याबर ओप्षन B, बोलन ओप्षन C, कारा कोरम ओप्षन D, शिपकी करक्ट आंसर बुर्जिल तथा जोजला दर्रा निमनलिखित में से किस राजय में स्थित है? ओप्षन A, हिमाचल प्रदेश ओप्षन B, जम्मू कश्मीर ओप्षन C, सिक्किम ओप्षन D, उत्तरा खंद रॉमान निमनलिखित नदियों में से कौन एक विनाशक नदी कहलाती है? ओप्षन A, नर्मदा ओप्षन B, तापी ओप्षन C, कोसी ओप्षन D, गंदक निमनलिखित में से किस नदी को विध गंगा के नाम से जाना जाता है? ओप्षन A, गोदावरी ओप्षन B, महानदी ओप्षन C, क्रिष्णा ओप्षन D, कावेरी ओप्षन ओप्षन A, पंजाब के निर्मान में सबस महत्वकून नदी कॉन C है? ओप्षन A, सत्लज ओप्षन B, व्यास ओप्षन C, जेलम ओप्षन D, सिंदु Correct answer भागी रथी नदी निकलती है Option A, गंगो उत्री से Option B, गोमुक से Option C, मांसरोवर से Option D, तपोवन से Correct answer टिहरी बाल्ध निमनलिखित में से किन दो नदियों की संगम पर स्थित है Option A, गंगा व यमुना Option B, भागी रथी व अलकनन्दा Option C, भागी रथी व बिलांगना Option D, अलकनन्दा व मंदाकिनी Correct answer उमियम जी किस राज्य में स्थित है Option A, मनिपूर Option B, मिजोरम Option C, मेघले Option D, त्रिपुरा Correct answer